हेलो welcome you all आज है 30 जुलाई और आप सभी के लिए हम फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सन फार्मास्यूटिकल्स के बारे में। तो चैनल पे तो इसके ब्रेकआउट है ही है और इस ब्रेकआउट के रीजंस आपके साथ रखना चाहूँगा। तो एक तो न्यूज़ जिसने इसको इम्पैक्ट किया सन फार्मास्यूटिकल्स को, जिसकी वजह से इसमें आज हमारे को ऑसम रैली देखने को मिली। Despite Nifty fifty, bank Nifty all were in the pressure, पर फार्मा शेयर्स में हमारे को वही कैपेबिलिटी दिखी जो मार्केट जब गिर रही थी ना तो ही फार्मा शेयर ही सर्वाइव कर रहे थे। और यहाँ लगातार न्यूज़ आ रही है जिसकी वजह से हमारे को सन फार्मा फिर से एक ऑसम रैली देखने को मिली। इसी रैली की वजह से आज इसमें हमारे को ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। तो आपके सामने दो बातें मैं रखना चाहूँगा। एक तो न्यूज़ किसकी वजह से सन फार्मा में आज हमारे को इतनी तेज़ी देखने को मिली और इसके आगे के लेवल्स, क्योंकि इसने चार्ट्स पे एक ऑसम ब्रेकआउट भी किया है। तो दोनों बातें आपके सामने रखना चाहूँगा। उससे पहले कि मैं आपके साथ आगे फार्मास्यूटिकल्स की बात करूं, मैं चाहूँगा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें एंड वीडियो को लाइक भी करें। तो चलते हैं इसकी न्यूज़ पे। सबसे पहले तो सन फार्मास्यूटिकल की इंडस्ट्रीज जो है उसने जो उसकी होली ओन्ड सब्सिडियरी है, इसकी आगे की सब्सिडियरी जो भी हो पूरी की पूरी ओन्ड है, टारो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज, ये आगे किसी और कंपनी को एक्वायर कर रही है। समझ रहे हो आप बात? सब्सिडियरी लिया, सब्सिडियरी वो भी जो फुली ओन्ड है वो आगे खरीद रही है। सोच रहे हो कितना पावर, कितना पैसा है। लगभग 8.2 मिलियन डॉलर्स के आसपास किए एक्वायर कर रहे हैं इस कंपनी को, जो कंपनी का नाम है एक्विनॉक्स फार्मास्यूटिकल, जो कनाडा बेस एक कंपनी है। और टारो फार्मास्यूटिकल ये यूएस बेस्ड सब्सिडियरी है सन फार्मास्यूटिकल की, और ये होली ओन्ड सब्सिडियरी है। और इस सब्सिडियरी की अगर हम बात करें, ये एग्री हुए हैं कि एक्वायर करेंगे way of purchase of all outstanding share, all outstanding shares of Equinox pharmaceutical of Canada company. तो ये रेगुलेटरी फीलिंग में जब इन्होंने ये न्यूज़ डाली, भैया सन फार्मा तो है ही है, इनकी सब्सिडरी है और उसके आगे की सब्सिडरी भी आगे की सब्सिडरी में हिस्सेदारी खरीद रही है, वो भी आउटस्टैंडिंग शेयर जितने भी है। आ, तो लगभग ये एक सन फार्मा के लिए बहुत बेहतरीन बात है, क्योंकि भैया पैसा तो आ, हर कंट्री में बिजनेस फैल रहे हैं, हर कंट्री में एक्वायर कर रहे हैं, फार्मास्यूटिकल बिजनेस अपना बढ़ा रहे हैं, और क्या चाहिए। और इसी की वजह से हमारे को इस शेयर में आज रैली देखने को मिली, क्योंकि सब्सिडियरी का फ़ायदा बहुत बारे होते हैं, सेल्स, इनकम, डिविडेंट वाले बहुत कुछ इनके रिजल्ट्स में आगे जाके इसके डेफिनेटली देखने को मिलेंगे, जिसके कारण आज हमारे को सन फार्मा रैली देखने को मिली। और अब इसके चार्ट्स पे आता हूँ मैं डायरेक्ट।
और चार्ट्स पे दिखाना चाहूँगा आपको कि इसमें क्या ऑसम फैक्टर्स हमारे को देखने को मिल रहे हैं। अगर आप सिंपल ईएमए भी लगाओगे ना, सिंपल ईएमए से भी एनालिसिस करोगे, आपको क्या दिख रहा है कि भैया 200 नीचे, 100 नीचे, 20 नीचे, सॉरी 50 नीचे एंड 20 भी नीचे है। तो सारे के सारे ई एम एस के ऊपर शेयर ट्रैवल कर रहा है, means great strength in in the share, मतलब कि लगातार अच्छे प्राइस में अपवर्ड साइड को हमारे को मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। और वहीं अगर आप नोटिस करोगे ना इस ई एम ए में, ये रेड कलर की लाइन दिख रही है आपको, मैं आपको लास्ट टाइम भी बताया था, आपने गौर नहीं किया होगा कि ये जब भी ये जो इसका 50 डेज़ का ई एम ए है ना, ये इसको लगातार सपोर्ट देते आया है बड़े लंबे टाइम से। और यही सपोर्ट यहाँ पे ये देखने को मिला, सेलिंग प्रेशर आया पर झेला शेयर ने अच्छे खासे, मतलब यहाँ बायर्स बैठे हुए थे जो इस शेयर को इस नीचे नहीं जाने दे रहे हैं, और क्लोजिंग इसके नीचे नहीं हो पा रही थी। अगर आप देखोगे ना, क्लोजिंग इसके ऊपर ही हो रही थी, आता था प्रेशर शेयर में पर क्लोजिंग इसकी नीचे नहीं होती थी और फिर से रिकवर करता था शेयर। अब देखो कहाँ चला गया, 511 के प्राइजेस के आसपास। तो अब अगर इसमें हम गौर से देखें तो 511 का प्राइस है ना, हमेशा सेलर्स यहाँ पे बैठे रहते थे। मतलब जो ये 500 का लेवल था ना, 505 का, ये ऐसा लेवल था कि यहाँ से ऊपर कभी शेयर क्लोज ही नहीं हुआ अपने रिसेंट टाइम में। बहुत टाइम लगाया। आप देखोगे रैली, अगर मैं रैली की बात की बात करूँ, मार्च 14 से लेकर अभी तक का आप डाटा देखोगे, पूरे जुलाई एंड तक का, हर बारी यहाँ पे आके शेयर में प्रेशर आ जाता था। और जब भी हम इसमें टारगेट लेते थे 500 के आसपास लेते थे या 501 रुपये या 500 के बिल्कुल एग्जैक्ट के आसपास लेते थे हम, जब भी हमने रिसेंट में इसमें ट्रेड किया, इसके निचले स्तरों से यहाँ से किया था हमने, और यहाँ पे नहीं किया हमने, यहाँ पे हम मिस कर गए शेयर को, और यहाँ पे हमने किया था 500 के टारगेट्स यहाँ पे भी हमने अचीव किए थे। तो अब क्या हुआ कि जो 500 का लेवल था ना वो टूट गया, और एक्चुअल प्राइस जो 505 का था, जहाँ से ये हमेशा ऊपर इसकी क्लोजिंग होती नहीं थी, वहाँ से काफ़ी ऊपर जाके इसकी क्लोजिंग हुई। अगर आप देखोगे तो 6 पॉइंट ऊपर इसकी लगभग क्लोजिंग हुई है, जो दिखा रहा है क्लियर ब्रेकआउट कि भैया जहाँ इसमें सेलर थे बैठे, जहाँ इसमें प्रॉफिट बुकिंग दिख रही थी, वो प्रॉफिट बुकिंग नहीं की, क्योंकि न्यूज़ भी अच्छी है और फार्मा शेयर्स पे इतना प्रेशर भी नहीं है इस टाइम पे, जैसे बाकी शेयर्स पे दिख रहा है ना प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, इस पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं हो रही है, इस पे क्लियर दिख रहा है कि बायर्स हो रहे हैं। और आप देखोगे पूरी मार्केट में आज रेड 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 दिखा, और यहाँ पे क्या दिख रहा है वॉल्यूम्स में अबव दी एवरेज का वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट हुआ, मतलब कंडीशन हमारी कहीं ना फुलफिल हो रही है। जो ये ब्रेकआउट हुआ ये फेक ब्रेकआउट नहीं हुआ, विद वॉल्यूम के साथ इसमें ब्रेकआउट हुआ, मतलब कि ये परमा मतलब कि फेक ब्रेकआउट नहीं है। अब हमारे को इसमें ट्रेड लेना है, अब इसमें हमारे को ट्रेड लेने का टाइम आ चुका है, क्योंकि इसने एक जेन्युइन ब्रेकआउट दिखाया है, न्यूज़ भी अच्छी है। तो अब इसमें हम स्टॉप लॉस 500 के नीचे रखेंगे, मतलब 499 रखेंगे और इसको ऊपर के लिए लेवल्स के लिए टारगेट करेंगे। तो एज ऑफ now अगर मैं इसके टारगेट्स की बात करूं, जैसे ही ये 515 का प्राइस इस तोड़ेगा, जो इसके पाइवेट पे आ रहा है, आप देख सकते हो इधर पे रेजिस्टेंस हमारे को देखने को मिल रहा है। जैसे ये तोड़ता है शॉर्ट टर्म में हम इसके टारगेट्स 537 के रखेंगे। तो pharma shares all are in good conditions, rally देखने को मिल रही है डिस्पाइट मार्केट इन प्रेशर्स। वहीं पे ये सन फार्मा अपॉर्चुनिटी दे रहा है शॉर्ट टर्म में कि 500 के नीचे के हम इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे, क्योंकि जब आप देखोगे ना कोई शेयर में जहाँ पे पहले सेलर्स बैठे होते हैं वो एज ए रेजिस्टेंस काम करता है, जब वो भाव टूट जाता है और शेयर उसके ऊपर जाके क्लोजिंग दे देता है तो उस टाइम से वो जो प्राइस होता है वो एज ए रेजिस्टेंस एक्ट करता है और उसके ऊपर मतलब कि सपोर्ट काम करता है और ऊपर रेजिस्टेंस ऊपर चला जाता है। तो वही कंडीशन यहाँ बनते हुए हमारे को देखने को मिल रही है। इसमें डिलीवरीज में ही काम कर सकेंगे, इसमें आप इंट्रा डे में नहीं कर पाओगे क्योंकि हमारे को जब भी क्लोजिंग वन डे के कैंडल में इसके नीचे मिलेगी तो हम अपना स्टॉप लॉस हिट मानेंगे। तो 505 इसलिए ले रहा मैं क्योंकि 505 में हो सकता है थोड़ा स्पाइक्स नीचे को बने, इसलिए 500 के नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे जो 499 का वैल्यू रहेगा। और रिस्क वर्सेस रिवार्ड रेशियो इसमें बेहतरीन बनता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि हमारे टारगेट्स अब 537 के आसपास होंगे और जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स होंगे वो लगभग इसमें 530 के आसपास भी बुक कर सकते हैं। अगर आपको पूरा वो वेट नहीं करना है तो 530 तक थर्टी तक इसमें हमारे को शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली एक आराम से टारगेट अचीव होते हुए हमारे को देखने को मिल सकते हैं। तो एक ब्रेकआउट हुआ है, जेन्युइन ब्रेकआउट हुआ है, अपॉर्चुनिटी दे रहा है और आप इस अपॉर्चुनिटी को डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हैं। वही इंडिकेटर्स क्या दिखाना चाहूँगा, मैकडी दे रहा है भैया, बुलिश क्रॉसओवर हो चुका है, ये दिखा रहा है शेयर में अब तेज़ी रहेगी। और अगर ऐसा ही देखो तो लगभग सिक्सटी टू के आसपास है। बड़े कम शेयर है जो अभी सिक्सटी टू के आसपास घूमे हैं, बस जिनमें बहुत औसम रैली रह चुकी है वही पहले दिख रहे हैं, बाकी तो आज मार्केट ने सबके आर एस आई ध्वस्त ही कर दी है एक किस्म से। वहीं आज ये डिलीवरीज भी देखोगे तो फेयर डिलीवरीज हमारे को इस शेयर में देखने को मिली है। लगभग अगर हम बात करें तो इसमें 32.73% की डिलीवरीज हमारे को देखने को मिल रही है। ऑल टाइम हाई पे चला गया है शेयर, जो कि है इसकी पाँच सौ तेरह बीस के आसपास की वैल्यू आप देख सकते हो। आज इसने वीक 52 हाई बनाया, ये भी आपको बात याद रखनी है। और शेयर में आज लगभग 3.69% की तेज़ी देखने को मिली, लगभग 18.20% ऊपर जाके ये क्लोज हुआ। तो ब्रेकआउट हुआ है, चांस मिला है, आप इस चांस को ग्रैब कर सकते हो और शॉर्ट टर्म में अच्छे खासे बेनिफिट कमा सकते हो with the strict stop loss. ये मेरा व्यू है इस शेयर को देखने का और आप अपना एनालिसिस भी कर सकते हो इस शेयर में एंट्री लेने से पहले। तो दोस्तों वीडियो लगाओ informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए यार वीडियो को, मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में अपना क्वारी रखिए, डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.